हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं गेल इंडिया लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे फॉर्मेशन इज क्वाइट सिंपल, कुछ चैनल के अंदर ही चल रहा है स्टॉक। दो चैनल की फॉर्मेशन बनती हुई नजर आई है। नीचे से जब यहाँ जाता था रिवर्सल आता था तो ये नीचे वाले चैनल की फॉर्मेशन थी, फिर यहाँ शिफ्टिंग हुई ऊपर के चैनल में और तब से ऊपर वाले चैनल पर सपोर्ट्स बनने लगे और वहीं से स्टॉक बुलिश मोमेंटम पकड़ लेता है। अब आप देखेंगे उसके ऊपर भी स्टॉक निकल के जा चुका है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि परसों जो फॉल आया था निफ्टी में वो करेक्शन की वजह से एक सडन पीक आई और नीचे कैंडल ने क्लोज भी दिया, बट कहीं ना कहीं उसके बाद संभल गया stock market और सही सही चलने लगा। निफ्टी में भी एक अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है और सारे ही स्टॉक में आप देखेंगे बाइंग देखने को मिल रही है। तो साथ ही साथ गेल में भी मिली और गेल में तो ऑल टाइम हाई भी बन गया आज। आज की जो वजह रही है वो न्यूज़ ड्रिवन रही है गेल में। यहाँ आप देखेंगे कि GAIL India records high on multiple block deals. तो यहाँ पे ब्लॉक डील हुई है गेल इंडिया में और, और यहाँ पे देखेंगे 3.7 million shares changes hand in 7 block deal at between 146 to 152 rupees per share. तो जस्ट बिकॉज ऑफ दिस यहाँ पे अपन को आज मोमेंटम ज़्यादा हाई देखने को मिला है गेल में बाकी स्टॉक्स की अपेक्षा। सेलिंग एग्जैक्टली अपन को देखने को मिली है फिर 153 के लेवल पे। एंड नीचे की अगर बात करें कि अपन को जो बियरिश मोमेंटम देखने को मिला था वो था 141 के अराउंड। तो यहाँ पे आप देखेंगे बायर्स अपन को थे 141 पे, यहाँ से बायर्स ने स्टॉक में बढ़त बना के रखी, नीचे नहीं गिरने दिया स्टॉक को। ऊपर यहाँ पे अपन को सेलिंग देखने को मिली है 153 के आसपास, साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन करने के बाद, और फाइनली साइकोलॉजिकल लेवल पे ही स्टॉक आ गया है गिर के। तो बाय आप देखेंगे मंडे तो हॉलीडे है क्रिसमस की, तो ट्यूसडे ही मार्केट खोलने वाला है। तो ट्यूसडे को जो भी मोमेंटम रहेगा अपना वो रहेगा कि स्टॉक इस हर्डल को क्रॉस करेगा 152 के और यहाँ से स्टॉक निकलने की कोशिश करेगा। तो पहला हर्डल है अपना यही 153 का, दूसरा ऊपर की दिशा में जो अपना हर्डल रहेगा वो रहेगा 157 का, और तीसरा इसी दिशा में अपना हर्डल रहेगा 160 का। ऐसे ही चलने वाला है स्टॉक। 160 तक तो आपको तो अभी थोड़ा स्लगिश मोमेंटम रहेगा, 160 से फिर थोड़ा भागेगा तो 175, फिर 170 से स्लो स्लो हो जाएगा। तो ये 160 तक थोड़ा हर्डल फेस करते हुए जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स रहेंगे जितने भी, वो स्टॉक को गिराने की कोशिश करेंगे वापस से 150 के अंदर, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल के अंदर गिराने की कोशिश रहती है हमेशा सेलर्स की। तो ऐसे कुछ चलने वाला है गेल इंडिया आने वाले दिनों में। इवन आपको ट्यूसडे को ऐसे ही चलते हुए देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे समझदारी दिखाइएगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के रखिए, क्योंकि 3 दिन की हॉलीडे है और जो भी ओवरनाइट चेंजेस रहेगा तो उसका अफेक्ट भी हो सकता है। तो समझदारी से काम लीजिएगा, पैनिक में मत बेचिए कुछ भी, क्योंकि आप देखेंगे परसों जिसने भी पैनिक में बेचा है 2 दिन की recovery and even all time high भी दे दिया गेल ने। और मेजोरिटी ऑफ द स्टॉक्स आप देखेंगे अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली है, जितना फॉल किया तो उससे ज़्यादा ही बढ़त पे आ गए हैं सारे। तो सही चल रहा है stock market, कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है।
बाकी सपोर्ट की बात करें, स्टॉक में सपोर्ट कहाँ रहेगा अगर फॉल करता है बाय एनी मीन्स, पहला सपोर्ट 149 पर ही मान के चलिए, यहाँ पे हर, यहाँ सपोर्ट मिल जाएगा इसको। इसका ये जो आप कैंडल देख रहे हो बड़ी वाली, इसका इसके ऊपर का हाई का इधर पे आपको सपोर्ट मिलेगा 149 पे। नीचे की बात करें फिर और फर्दर सपोर्ट मिलेगा 146 पे। 146 के बाद भी अगर स्टॉक में सपोर्ट कहीं मांगते हैं तो 143, ये कुछ सपोर्ट रहेंगे स्टॉक कि जब अगर सडन कोई फॉल आता है, निफ्टी अनस्टेबल रहता है, स्टॉक अनस्टेबल रहता है, तो ये आपके सपोर्ट है नीचे वाले। ऊपर वाले ये सारे आपके टारगेट्स हैं या फिर आप रेजिस्टेंस कह लीजिए। तो ऐसे चलने वाला है आपका गेल इंडिया ऑन ट्यूसडे। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.